श्री शनिदेवाय नमः। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे Vastu Gyan Ganga यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको shanivar ke upay बताऊंगा। घर में धन की कमी है, व्यापार अच्छा नहीं चल पा रहा है, किसी भी प्रकार की कोई परेशानी है, तो दोस्तों shanivar के दिन शनिदेव की और हनुमान जी की पूजा करने से सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। दोस्तों नंबर एक, जो व्यक्ति shanivar के दिन शनिदेव को तेल अर्पण करते हैं उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। सूर्यास्त के समय किसी ऐसे पीपल के पास दीपक जलाएं जो सुनसान स्थान में हो, या किसी मंदिर में स्थित पीपल के पास दीपक जला सकते हैं। इस उपाय से शनि के कारण धन संबंधित जो भी परेशानी आ रही है आपकी सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। दोस्तों नंबर दो, shanivar को आपको हनुमान जी का चोला जरूर चढ़ाना चाहिए। इससे आपके दाम्पत्य जीवन में जो भी परेशानी आ रही है सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। सिंदूर में थोड़ा सा गाय का घी मिक्स करके हनुमान जी के सामने खड़े हो जाएं और हनुमान जी को चोला चढ़ाएं। इससे घर में धन आता है, कर्ज दूर हो जाता है। कर्ज संबंधित जो भी परेशानी है आपकी सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। दोस्तों नंबर तीन, shanivar की सुबह दैनिक कार्यों से निवृत्त होकर तेल का दान करें। इसके लिए एक कटोरी में तेल लें और अपना चेहरा देख करके फिर तेल का दान किसी सुपात्र व्यक्ति को देना चाहिए। ऐसा करने से शनि से संबंधित सारी परेशानियां दूर हो जाती हैं। अगर आपके ऊपर शनि साढ़े साती या ढैया का अशुभ प्रभाव है, व्यापार आपका अच्छा नहीं चल रहा है, कर्ज बढ़ रहा है, तो वो सारी परेशानियां दूर हो जाती हैं। shanivar की रात में रक्त चंदन से अनार की कलम से ओम ह्रीम भोजपत्र पर लिख करके नित्य पूजा करने से विद्या और बुद्धि की प्राप्ति होती है। यह टोटका पढ़ाई करने वाले बच्चों के लिए बेहद ही लाभप्रद माना जाता है। shanivar को काले कुत्ते, काली गाय को रोटी और काली चिड़िया को दाना डालने से जीवन की रुकावटें दूर होती हैं। यह भी मान्यता है कि shanivar को तेल से बने पदार्थ गरीबों को खिलाने से शनिदेव प्रसन्न हो जाते हैं। shanivar को संध्या काल में अपनी लंबाई के बराबर का एक लाल रेशमी धागा लें। अब इसे जल से धोकर के आम के पत्ते पर लपेटें। इस पत्ते और लपेटे हुए धागे, रेशमी धागे को अपनी मनोकामना का ध्यान करते हुए बहते हुए जल में प्रवाहित कर देना चाहिए। दोस्तों इस उपाय के करने से आपके जीवन में आ रही या दाम्पत्य जीवन में आ रही सारी परेशानियां दूर हो जाती हैं। दोस्तों प्रत्येक व्यक्ति को shanivar को अन्नदान जरूर करना चाहिए। अन्नदान में चना जरूर मिक्स करें, इससे शनिदेव प्रसन्न हो जाते हैं और जीवन में आ रही सारी परेशानियां, सारे दुख दूर हो जाते हैं। shanivar को जो व्यक्ति काले कुत्ते को रोटी खिलाते हैं उनके ऊपर सारे दोष दूर हो जाते हैं। काली गाय को रोटी और काली चिड़िया को दाना डालने से आपके वैवाहिक जीवन में आ रही सारी परेशानियां दूर हो जाती हैं। साथ ही आपके ऊपर किसी भी प्रकार की कोई परेशानी है, व्यापार अच्छा नहीं चल पा रहा है, नौकरी नहीं लग पा रही है, तो वह भी सब ठीक हो जाते हैं।
शनि की साढ़े सात और ढैया या अन्य कोई भी शनि दोष हो तो शनिवार को किसी भी पीपल के पेड़ के नीचे दोनों हाथों से स्पर्श करें। स्पर्श करने के बाद पीपल के पेड़ की पांच परिक्रमा या सात परिक्रमा करें। ओम शम शनेश्वराय नमः, इस मंत्र का आपको जाप करते जाना है। दोस्तों, वहाँ पर आपको एक दीपक भी जलाना है और साथ ही धन प्राप्ति के लिए प्रार्थना करनी है। इससे आपकी हर परेशानी दूर होगी, हर मनोकामना पूरी होगी। दोस्तों, शनिवार के दिन जो व्यक्ति हनुमान जी के सामने दीपक जलाते हैं और उसमें दो लौंग डाल देते हैं, साथ ही शनिदेव के सामने दीपक जला के दो लौंग डाल देते हैं, उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। जीवन में आ रहे सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए हनुमान जी की पूजा करना बहुत ही शुभ माना जाता है। प्रत्येक शनिवार को हनुमान चालीसा का एक साथ बैठकर के, एक ही जगह बैठ कर के सात बार, ग्यारह बार या इक्कीस बार पाठ करना चाहिए। ऐसा करने से आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी। शनिवार की संध्या काल में पीपल के पेड़ के नीचे चौमुखी दीपक सरसों के तेल का जलाने से धन, वैभव और यश में वृद्धि होती है। नौकरी करने वाले व्यक्ति की ऑफिस में स्थिति अच्छी होती है। वही व्यापार करने वाले व्यापारी में विशेष लाभान्वित होते हैं। माता लक्ष्मी की असीम कृपा रहती है। शनिवार की जो दिन होता है ये बहुत बड़ा दिन होता है। शनिवार की प्राकृतिक दारुक है, ये भगवान भैरव और शनि का दिन है। समस्त दुखों एवं परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए शनिवार के दिन उपवास रखना चाहिए। शनि हमारे जीवन में अच्छे कर्मों का फल, पुरस्कार और बुरे कर्म यानी बुरे कर्मों का दंड देते हैं, अच्छे कर्मों का फल देते हैं। कहते हैं कि जिसका शनि अच्छा होता है वह राजपद या राज सुख पाता है। जो व्यक्ति शनिदेव को प्रसन्न कर लेते हैं उनके सभी मनोरथ पूरे हो जाते हैं। दोस्तों, शनिवार के दिन कुछ कार्य नहीं करने चाहिए। शनिवार को शराब पीना सबसे घातक माना जाता है। इससे आपके अच्छे भले जीवन में तूफान आ सकता है, इसलिए विशेष रूप से ध्यान रखें और शनिवार को भूल के भी आपको दारू नहीं पीनी चाहिए। नंबर दो, पूर्व, उत्तर और ईशान दिशा में यात्रा करना मना है। शनिवार के दिन पूर्व में, उत्तर में और ईशान दिशा में यात्रा नहीं करनी चाहिए। खासकर पूर्व दिशा में दिशाशूल रहता है। जरूरी हो तो अदरक खाकर ही यात्रा करें, इससे आपके जो भी परेशानी आ रही है वह दूर हो जाएंगी। दोस्तों, शनिवार के दिन यह उपाय करने से आपकी हर मनोकामना पूरी होगी।